नमस्ते जी, आप देख रहे हैं Vaidik Rashtra YouTube channel. Vaidik Rashtra YouTube channel के माध्यम से आप प्रतिदिन वैदिक सिद्धांत, वेद, दर्शन, उपनिषद आदि के द्वारा वैदिक विचार सुनते हैं। इस वैदिक राष्ट्र यूट्यूब चैनल के माध्यम से महापुरुषों के जीवन प्रसंग से संबंधित विषय को आप सुनते हैं। प्रतिदिन वेद व्याख्यान को आप सुनते हैं। वेद मंत्रों के द्वारा जो भजन की प्रस्तुति है, आप उसे सुनते हैं। इस प्रकार से वैदिक राष्ट्र यूट्यूब चैनल में वैदिक अग्निहोत्र क्या है, वैदिक अग्निहोत्र की श्रृंखला में अभी हम चर्चा कर रहे हैं पावमानी आहुतियों की। इस श्रृंखला के लेखक हैं डॉक्टर अशोक आर्य गाजियाबाद से। विगत अठारहवीं विधि में आपने प्रधान होम भाग दो आज्याहुति मंत्रा अथवा पवमाना आहुति के द्वारा आपने यह लेख की श्रृंखला को सुना था। आज उन्नीसवीं विधि वैदिक अग्निहोत्र प्रधान होम भाग दो आज्याहुति मंत्राः या पवमान आहुतियाँ, इस श्रृंखला के इस लेख के लेखक हैं डॉक्टर अशोक आर्य गाजियाबाद से। विगत लेख में हमने वैदिक अग्निहोत्र की उन्नीसवीं क्रिया के अंतर्गत प्रधान होम को आरंभ किया था। इस होम के अंतर्गत भी हमने जो चार आहुतियाँ देनी थी उनमें से मात्र एक आहुति देते हुए इस क्रिया का केवल प्रथम भाग ही आरंभ किया था। यह भी बताया था कि इन चार आहुतियों को पवमान आहुति कहते हैं। यह आहुतियाँ आज्य आहुति के अंतर्गत आती है। यह भी बताया था कि आज्य का भाव घी से होने के कारण यह आहुतियाँ केवल घी से ही डाली जाती हैं। अब हम इस क्रिया के दूसरे भाग के रूप में लेख को आगे प्रारंभ करते हैं। इस क्रिया का दूसरा मंत्र इस प्रकार से, ओम भूर्भुवस्वः अग्निऋषि पवमान पांचजन्य पुरोहित तमीमहे महागयम स्वाहा इदम अग्नय पवमाना इदं न मम। ऋग्वेद नौ छः बीस। यह मंत्र ऋग्वेद से लिया गया है। इस मंत्र से केवल घी की आहुति दी गई है।
मंत्र के शब्दों का अर्थ इस प्रकार से है। शब्दार्थ अग्नि अग्नि, ऋषि सबका भला देखने वाला, पवमान पवित्र करने वाला, पांचजन्य ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र और आर्य वर्ण से बाहर भी सब प्रजाओं के पालन करने वाला, पुरोहित सब धार्मिक कार्यों में प्रमुख होकर सहायता करने वाला, महागयम अत्यंत बलवान है। तम उस ईमहे सब धर्म कर्म की सफलताओं के लिए प्राप्त होते हैं। व्याख्यान। मंत्र के लिए दिए गए शब्दार्थ के आलोक में हम इस मंत्र की व्याख्या इस प्रकार से करते हैं। परमपिता परमात्मा, आप अग्नि स्वरूप हैं। अग्नि की व्याख्या विगत मंत्र में कर चुका हूँ। यहाँ इतना ही कहूँगा कि जितने गुण अग्नि में होते हैं वह सब परमपिता परमात्मा के दिए हुए गुण हैं और परमात्मा में भी यह सब गुण होते हैं। इसके साथ ही साथ वह परमपिता परमात्मा सबको देखने वाला है। इतने विशाल ब्रह्मांड में जितने भी प्राणी हैं उन सबको प्रभु प्रतिक्षण देखता रहता है, सबका निरीक्षण करता रहता है, सबके कर्मों का ध्यान रखता है, क्योंकि मृत्यु के पश्चात उसे इस जन्म में किए गए कर्मों के आधार पर ही अगला जन्म और योनि देना होता है। वह परमपिता परमात्मा पवित्र होने के कारण सबको पवित्र करने वाला भी है। जीव अपने जीवन में स्वार्थ, मोह, माया आदि के कारण जीवन भर अनेक गलत कार्य भी करता है। ऐसा नहीं है कि वह अच्छे कार्य करता ही नहीं, वह अच्छे कार्य भी करता है। परमपिता परमात्मा इसका ही तो प्रतिक्षण निरीक्षण करता रहता है कि हम क्या कर रहे हैं, हम अच्छा कर रहे हैं या बुरा कर रहे हैं, हम पाप के कार्य कर रहे हैं या पुण्य के कार्य कर रहे हैं। जो हम पाप के कार्य करते हैं, दुष्टता के कार्य करते हैं, ईश्वर कर्म के फल को देने वाला होने के कारण हमें हमारे लिए किए गए अच्छे और बुरे कर्मों का फल देने वाला है। जब वह हमारे बुरे कर्मों का फल देता है तो हम एक प्रकार से तप कर पवित्र हो जाते हैं। अब हमारे पास केवल अच्छे और पुण्य के कर्म ही शेष रह जाते हैं। इन कर्मों का फल भी पुण्यदायक तथा पवित्र ही होता है। अतः जिस प्रकार परमपिता परमात्मा पवित्र है, उसी प्रकार हम भी पवित्र हो जाते हैं। वह ईश्वर अपनी सब प्रजाओं का पालन करने वाला भी है।
इस जगत के सब प्राणी दो पांव वाले, चार पांव वाले, भूमि पर चलने वाले, आकाश में विचरण करने वाले और जल में रहने वाले सब प्राणियों को समान रूप से देखते हुए सबका समान रूप से पालन करता है। जहाँ तक मानव जाति का संबंध है, परमपिता परमात्मा ने कर्मों के आधार पर सब मानवों को चार जातियों में बांट रखा है। यह चार जातियां हैं, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। इन चार जातियों को मानव जाति के चार वर्ण भी कहा गया है। इसका भाव यह है कि जो लोग विद्वान हैं, चारों वेदों को जानने वाले हैं, शिक्षा लेते भी हैं और शिक्षा का दान भी करते हैं, उन्हें ब्राह्मण वर्ण में रखा गया है। जो देश की सेवा और शिक्षा का कार्य करते हैं, जनहित के लिए अपनी प्रजा की आवश्यकताओं का ध्यान रखते हैं, उनकी पूर्ति करते हैं, उन्हें क्षत्रिय कहा गया है। जो लोग वितरण का कार्य अथवा व्यापार करते हैं, उन्हें वैश्य कहा गया है। गुरुकुल और विद्यालय में जाते हुए सब बालक शूद्र ही होते हैं, तब तक शूद्र ही रहते हैं जब तक शिक्षा पूर्ण न कर ले। जब वह शिक्षा गुरुकुल से पूर्ण करके निकलने लगते हैं तो इस समय दीक्षांत समारोह किया जाता है। इस समारोह में गुरु अपने शिष्यों को अंतिम संदेश देता है तथा अपने शिष्यों को उनके गुणों के आधार पर उनकी जाति या वर्ण का निर्धारण करता है। इससे एक बात तो बिल्कुल स्पष्ट हो गई, बिल्कुल स्पष्ट हो जाती है कि आजकल जो जातियाँ जन्म से मानी जाती हैं वह वैदिक विधि में नहीं आती। यह सब वैदिक नियमों के विरोध में, वेद विरुद्ध केवल अंध परंपराओं का ही परिणाम है। इस कारण ही आज सामाजिक व्यवस्था गड़बड़ चल रही है। मंत्र तो यहाँ तक कहता है कि जहाँ लोग इन चारों वर्णों के अतिरिक्त भी रह जाते हैं, उनका भी पालन वह ईश्वर ही करता है। अब प्रश्न उत्पन्न होता है कि वेद ने तथा वेद का अनुगमन करने वाले हमारे ऋषियों ने जब चार वर्णों का निर्धारण कर ही दिया तो शेष कौन बचा? इस पर विचार करने के पश्चात हम कह सकते हैं कि शूद्र तो उसे कहा गया है जो ऊपर के तीनों वर्णों में से किसी के समकक्ष नहीं बैठता, इस कारण उसे शूद्र वर्ण दिया जाता है ताकि वह और कुछ नहीं कम से कम सेवा का कार्य तो कर सके। किंतु कुछ लोग शारीरिक रचना और मानसिक कारणों से किसी भी वर्ण के लायक नहीं रह जाते हैं, यहाँ तक कि वह सेवा तो क्या वह स्वयं अपने को भी नहीं संभाल पाते। इस प्रकार के लोगों को चार जातियों से अलग करते हुए आर्य वर्ण के बनाए गए इन चारों वर्णों से बाहर मानते हुए कहा गया कि <clears throat> परमात्मा इस प्रकार के जीवों का पालन भी करता है जो सर्वथा अपंग हैं और स्वयं को भी संभाल सकने वाले नहीं होते। जब हम कोई भी धार्मिक कार्य करते हैं तो सीमित बुद्धि वाले होने के कारण इन धार्मिक कार्यों की अनेक क्रियाओं को हम नहीं जानते।
इसलिए हम एक या एक से अधिक विद्वानों को यह कार्य करने के लिए बड़े आदर से बुला लेते हैं। हम जिस व्यक्ति को बुलाते हैं वह अपने विषय अर्थात कर्म कांड में अच्छा विद्वान होता है और इस विद्वत्ता के कारण वह सब धार्मिक कार्यों को संपन्न करा पाने में सक्षम होता है। अतः सब धार्मिक कार्यों में सहायक होने के कारण इसे पुरोहित कहा जाता है। इस प्रकार वह परमात्मा अत्यंत बलवान होता है, क्योंकि इस सृष्टि के सब शक्तियों का केंद्र भी तो परमपिता परमात्मा ही होता है। सब शक्तियों का आदि स्रोत हमारा प्रभु ही होता है। इससे स्पष्ट है कि जो परमात्मा सब में शक्तियों को बांटने वाला होता है, इस कारण वह परमपिता परमात्मा सबसे बड़ा और बलवान होता है। हम उस परमात्मा को प्राप्त होते हैं ताकि हम उस ब्राह्मण स्वरूप परमात्मा या पुरोहित स्वरूप परमात्मा के आशीर्वाद और मार्गदर्शन में रहते हुए हमारे सब प्रकार के धर्म तथा कर्म के कार्यों को सफलतापूर्वक संपन्न कर सकें। डॉक्टर अशोक आर्य के द्वारा आप यह लेख सुन रहे थे। डॉक्टर अशोक आर्य ने यह लेख लिखा और बताया कि हम अग्निहोत्र जो करते हैं, वैदिक अग्निहोत्र के अंतर्गत आज्याहुति पवमानाहुतियों में किस प्रकार से परमात्मा का विशेष विशेषण की व्याख्या की गई है। बंधुओं, आप इसी प्रकार से वैदिक राष्ट्र यूट्यूब चैनल पर डॉक्टर अशोक आर्य जी के द्वारा लिखे गए सभी लेख को आप सुन सकते हैं। इस वैदिक राष्ट्र यूट्यूब चैनल पर श्री मनमोहन कुमार आर्य वैदिक विद्वान देहरादून से उनके द्वारा भी प्रतिदिन लेख सुनते हैं, देखते हैं। प्रसिद्ध साहित्य संगीतकार श्री ललित कुमार साहनी जी के द्वारा भी मुंबई से आप वेद मंत्रों के भजनों की प्रस्तुति को आप सुनते हैं। बंधुओं, आप इसी प्रकार से वैदिक सिद्धांत को सुनने के लिए, वैदिक मंत्र भजनों को सुनने के लिए, वैदिक अग्निहोत्र, वैदिक संध्या, वेद योग दर्शन सभी विषयों को सुनने के लिए वैदिक राष्ट्र यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और अपने कमेंट, अपने सुझाव हमें देते रहें। ओम शांति शांति शांति।